सर, क्या आपको लगता है कि एक मस्बूत राष्ट्र बनाने के लिए एक मस्बूत सेना होनी चाहिए? देखे, हमारे पास दस लाख सैनिक हैं. मैं चाता हूँ कि आप यह समझें कि एक देश को छोड़ कर कोई भी इस देश पर बंबारी करने के नहीं सोचता. हाँ, आप यह समझ लीजिए. अभी हमारा जगड़ा उससे है जो पहले इस देश का हिस्सा था और अब हमारा पड़ोसी है. ठीक है? अब हम यह बदल नहीं सकते. इस पर हमारा खर्चा कितना है? एक छोटे से जगड़े के लिए हमारा निवेश कितना है? बहुत ज़्याद है. इस समय हम फ्रेंच टेसॉल्ट फाइटर्स खरीदने की सोच रहे हैं. हर एक की कीमत 600 करोड है. बूम! एक क्राश और एक सेकंड में खत्म. ठीक है? मिरा मतलब, हमारे पास सेना ज़रूर होनी चाहिए. दुनिया की चेतना अभी वैसे नहीं हुई है क लोग बिना सुरक्षा के रह सकें, एक मजबूत सेना ज़रूरी है. और ऐसा है भी, इसे कई तरीकों से विक्सित करना होगा, ऐसा किया जाएगा. मैं एक कांफरेंस में चर्चा कर रहा था, और वो डिसॉल्ट की बात कर रहे थे. मैंने का, आप चाइनीज हवाई जहाज क जानकारी है. हाँ, डिसॉल्ट के तुलना चाइनीज हवाई जहाज से नहीं कर सकते, पर चाइनीज हवाई जहाज ओड़कर बम गिरा सकते हैं. और यही माइने रखता है. और कीमत दस गुना कम है. हम युनाइटेट स्टेट्स ऑफ अमेरिका से युद्ध नहीं छेडने अगर हमारी कभी लड़ाई हुई, तो वो हमारे पडूसी से होगी. अब ये 600 करोड, मैं सरकार को सला देना चाहूंगा कि 100 हवाई जहास खरीदने के बजाए, पाकिस्तान में डीजल या कोईले के 100 पावर स्टेशन स्थापित करें. उन्हें फ्री में बिजली दीजिए. या पैसे लीजिए. अगर आप कहेंगे, तो हमारी कंपनियां ये कर लेंगी, और उन्हें यहां निवेश करने दीजिए. अगर वो यहां पैसे लगाते हैं, तो वो यहां बम नहीं गिराएंगे. अगर आप अपना पैसा वहां लगाते हैं, तो आप उन पर बम नहीं गिर कर सकते हैं, हम एक दूसरे के साथ ऐसा करते रहते हैं, हमें ये पसंद है, आपने वागा पर ये देखा है, देखे, महात्मा गांधी ने क्या कहा, ये देखिए, उन्होंने ये कहा है, ये अद्भुत है, वो ऐसे मनुष्य हैं, इसलिए हमें उनका समान करना चाहिए, वो सिर दुश्मन को खत्म करने से मेरा मतलब है, आप दुश्मन को तभी खत्म कर सकते हैं, जब आप दुश्मन ही खत्म कर दें। मैं पूछ रहा हूँ कोई नहीं तो आप अपने काम पर ध्यान दे सकते हैं मैं जानता हूँ कि मैं इसे थोड़ा सरल बता रहा हूँ पर बुन्यादी बात यही है देखे, फिलहाल मैं इसे थोड़ा सरल बता रहा हूँ जटल काम है पर इसका हल निकाला जा सकता है ये एक दिन में नहीं होगा अगले 10-15 सालों में आप अपनी दुश्मनी को खत्म कर सकते हैं